हिंदुस्तान के चेहरे पे एक बदनुमा दाग होगा अगर कश्मीर की धरती दो मज़हबों में बट जाए। हमारी देश की धरती मज़हबों की बुनियाद पे डिवाइड नहीं हो सकती। पूरा कश्मीर सभी लोगों का है, पूरा कश्मीर कश्मीरी पंडितों का है। हम एक जगह वहाँ कश्मीर में पाकिस्तान और एक जगह हिंदुस्तान नहीं बना सकते हैं। कश्मीर पूरा हिंदुस्तान का हिस्सा है और कश्मीर में हर जगह की पहुँच हर किसी मज़हब की होनी चाहिए। मैं हिंदुस्तान की गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि इस बिल को अगर वन प्लेस सेटलमेंट का प्रावधान है, उसको सरे से खारिज करें इस बिल को। और अगर इसमें प्रावधान है कि नहीं, तीन, चार या पाँच जगह कश्मीरी पंडितों को बसाया जाए तो इस बिल को welcome करना चाहिए। अगर वन प्लेस सेटलमेंट है, वो कश्मीर के टुकड़े करने वाली बात है। कश्मीर के अगर दो टुकड़े हो गए, इसका मतलब हिंदुस्तान के टुकड़े हो रहे हैं। तो इसका मतलब इन लोगों में और जो आज़ादी मांग रहे थे लोग कि हमें आज़ादी दे, उन लोगों में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है अगर कोई इंसान कश्मीर के दो टुकड़े करने की बात कर रहे हैं। कश्मीर पूरे कश्मीर, पूरा कश्मीर उतना ही कश्मीरी पंडितों का है, पूरा कश्मीर उतना ही कश्मीरी मुसलमानों का भी है, पूरा कश्मीर उतना ही कश्मीरी सरदारों का भी है। इसलिए कश्मीर एक है, हिंदुस्तान एक है। किसी भी हिंदुस्तान की धरती के टुकड़े पे मज़हब के बेस पे डिवाइड नहीं किया जा सकता।
साथ खास बातचीत में मौजूद हैं भरत काचरू जी, जो कि एक कश्मीरी पंडित समुदाय से ताल्लुक़ रखते हैं। सर, स्वागत है आपका news sehar India में।
स्वागत है, thank you.
Bharat sir, आजकल जो कश-, the Kashmir files movie जो आई है उसको लेके काफ़ी ज़्यादा बवाल हो रहा है। कैसे देखते हैं उस मूवी को लेके, जिस तरह से कहा जा रहा है कि वो रियलिटी पे बेस्ड जो है फिल्म बनाई गई है?
देखिए, मेरा एक ही संदेश है, पिक्चर अच्छी बनी है, रियलिटी बेस्ड पिक्चर है, सब सच्चाई दिखाई है। जो 90 में कश्मीरी पंडितों के साथ हुआ है, पर्टिकुलर कम्युनिटी के साथ, वो दर्शाया गया है और पिक्चर सत्य पे आधारित है। मेरा इतना ही कहना है, पिक्चर ठीक है, ये पिक्चर पूरे हिंदुस्तान को देखनी चाहिए, युवाओं को देखनी चाहिए, कश्मीरी पंडितों के युवाओं को देखनी चाहिए जो जम्मू में या दिल्ली में या कहीं और पैदा हुए हैं, उनको पता चले कि उनके पूर्वजों के साथ क्या हुआ है। ये बात मैं मानता हूँ और उसके लिए विवेक अग्निहोत्री को मैं तहे दिल से धन्यवाद देता हूँ। लेकिन अगर हिंदुस्तान ने पूरा देखा ये पिक्चर को और सब अंडरस्टैंड किया, मैं ये एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ कि क्या हिंदुस्तान कश्मीरी पंडितों के लिए अब सड़कों पे उतरेगा? क्या कश्मीरी पंडितों का न्याय इस पिक्चर के द्वारा होगा?
क्या ये पिक्चर कश्मीरी पंडितों को वो न्याय दिला पाएगी जिसके लिए वो बत्तीस साल से संघर्ष कर रहे हैं? क्या कश्मीरी पंडित फिर से वापस वहाँ बसेगा इस पिक्चर के माध्यम से? ये कुछ प्रश्न है जो उजागर हो रहे हैं पूरे कौम में, क्योंकि मेरा कौम अभी इस पिक्चर को देख के पूरा रो रहा है, फूट फूट के रो रहा है, बत्तीस साल का आँसू निकल रहा है। मुझे ये लग रहा है कि अगर ये आँसू बह रहा है, ये आँसू बिक रहा है, ये बह नहीं रहा है, ये आँसू बिक रहा है। अभी मैं तब मानूंगा इन आंसुओं की जो बत्तीस साल के बाद फूट रहे हैं किसी पिक्चर से, मैं इन आंसुओं का वैल्यू तब समझूंगा जब मेरे पूरे हिंदुस्तान का नागरिक सड़कों पे उतरे और ये पूछे कि कश्मीरी पंडितों का ना न्याय दिला दो, कश्मीरी पंडितों को वापस कश्मीर में बसा दो। बाकी मैं पुरजोर गुजारिश कर रहा हूँ पूरे प्रशासनिक तंत्र को कि इस पिक्चर को रिलीज़ होने के बाद भाईचारा कायम कायम रहे। इसमें जो रियलिटी दिखाई है, जो हमारे मुसलमान भाई भी एक्सेप्ट कर रहे हैं कि ऐसा जुल्म हुआ है, क्योंकि कश्मीरी पंडित किसी भी मूवमेंट में उस समय शामिल नहीं था। कश्मीरी पंडित को उस समय कोई लेना देना नहीं था। जो लेना देना था वो कुछ चंद असामाजिक अतत्व को लेना तत्वों को लेना था, जो वहाँ उस समय आज़ादी के सपने देख रहे थे। लेकिन कश्मीरी पंडित बेचारा बेकसूर अपने घर को छोड़ना पड़ा, उसको अपने घर से ज़बरदस्ती निकालना पड़ा, उनको ज़बरदस्ती निकाला गया। तो मैं आज पूरे हिंदुस्तान को ये प्रश्न बोल कर रहा हूँ कि आपने अब असलियत देखी। सभी लोग सिनेमा हॉलों से बाहर आके देते हैं, नारे देते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, इमोशनल बनते हैं। इमोशंस भी सही ठीक है, सब सही ठीक है। मेरी रियलिटी दिखाई आज हिंदुस्तान में। अग्निहोत्री जी का धन्यवाद देता हूँ, उसने एक सच्चाई सामने रखी। लेकिन इस सच्चाई को दबाने में कौन जिम्मेवार है? इस सच्चाई को दबाने में कोई एक पॉलिटिकल पार्टी जिम्मेवार नहीं है। इस सच्चाई को दबाने में उतना कांग्रेस भी जिम्मेवार है, उतना बीजेपी भी जिम्मेवार है, उतना कोई तीसरा पॉलिटिकल पार्टी भी जिम्मेवार है या कश्मीर के पॉलिटिकल पार्टी जिम्मेवार है, जिन्होंने इस सच्चाई को बत्तीस साल तक छुपा के रखा है। अब मैं प्रश्न पूछता हूं कि अब यह सच्चाई सामने आई, अब क्या, इसके आगे क्या? क्योंकि अगर कोई सच्चाई सामने आई, हम पूरा हिंदुस्तान इस तंत्र में लगा है। अभी पूरे हिंदुस्तान के युवा, पूरे हिंदुस्तान की जनता, पूरे हिंदुस्तान की महिलाएं रो रही है इस पिक्चर को देख के। लेकिन इसके बाद क्या? क्या कश्मीरी पंडित का समाधान इस पिक्चर को देख के क्या हिंदुस्तान का नागरिक, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, कोई भी नागरिक ये पिक्चर को देख के सड़कों पे उतरेगा कि कश्मीरी पंडितों को न्याय दिला दो?
इस इस चीज़ के लिए सड़कों पे कितने लोग उतरेंगे, मेरा ये प्रश्न है पूरे हिंदुस्तान से। बाकी मेरे को कोई शिकायत नहीं पिक्चर से, पिक्चर बहुत अच्छी बनी है, रियलिटी दिखाई है, लेकिन मेरा पूरे हिंदुस्तान से प्रश्न है और पूरे पॉलिटिकल तंत्र से प्रश्न है कि ये पॉलिटिकल तंत्र आज इस पिक्चर को किस मुंह से देखेगी, जबकि इस पॉलिटिकल तंत्र को, पूरे सीआईबी को, पूरे पुलिस को, पूरे आर्मी को ये चीज़ें सब मालूम है।
नहीं है।
इस चीज़ को छुपाने का पॉलिटिकल तंत्र कैसे, किस मुंह से जवाब देगी, ये मैं देखना चाहता हूँ और इस चीज़ के लिए मैं वेट कर रहा हूँ।
पर सर, इस मूवी के द्वारा जो लोग थिएटर से बाहर निकल के आ रहे हैं, आंखों में आंसू हैं, रियलिटी बेस्ड फिल्म जो है ये बनाई गई है, क्या एक संदेश जाएगा, क्या एक सोच लेके जो है लोग वहाँ से बाहर निकलेंगे, थिएटर से निकलेंगे, और कैसे वो एक दूसरे के साथ जो मिलेंगे, बैठेंगे, और जो 5000 परिवार जो कश्मीर में अभी रह रहा है वो अपने आप को कैसे वहाँ पे एडजस्ट कर पाएगा?
देखिए, ये पिक्चर एक सच्चाई बेस्ड पिक्चर है। इस पिक्चर में ज़रूर एक माइनॉरिटी कम्युनिटी पे जुल्म हो गया, उसको बाहर निकाला गया। जुल्म तो सबके साथ हुआ है, चाहे वो मेरा सरदार भाई है उनके साथ भी जुल्म हुआ, चाहे मुसलमान है उनके साथ भी जुल्म हुआ है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ किसी एक तंत्र के साथ जुल्म हुआ है। इस सच्चाई को देख के मेरे मुसलमान भाई को भी रियलाइजेशन करनी चाहिए, मेरे सरदार भाई को भी, मेरे हिंदू भाई को भी रियलाइजेशन करनी चाहिए। हमें इस देश में रहना है, हमें मिल बांट के रहना है। हिंदुस्तान के हर कोने में हर समाज के लोग रहते हैं। हमें इस पिक्चर को इस नज़रिए से देखना चाहिए कि जुल्म के खिलाफ हर किसी इंसान को खड़ा होना चाहिए, चाहे वो किसी भी समाज का हो।
बिल्कुल होना बिल्कुल बिल्कुल।
एक इंसान पे अगर जुल्म हो, वो एक हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के आ, के खिलाफ है। हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन एक डेमोक्रेटिक कंट्री में एक बदनुमा दाग है जो 1990 है। बदनुमा दाग इस धरती पे सबसे बड़ा बदनुमा दाग कि एक डेमोक्रेटिक कंट्री में एक इतने सेकंड वर्ल्ड लार्जेस्ट डेमोक्रेसी में एक अकलियती कौम जो कश्मीरी में है, जो कश्मीर में था, जो माइनॉरिटी कौम कश्मीरी साढ़े साढ़े पाँच लाख लो, लोगों को उखाड़ के फेंक दिया। इस चीज़ को ये बहुत बड़ी एक बहुत काला धब्बा है हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी में। इस नज़रिए से देखना चाहिए, इस पिक्चर को इस नज़रिए से नहीं देखना चाहिए कि ये कश्मीरी पंडित पे जुल्म हुआ और मुसलमान का नाम आ रहा है या किसी और पे जुल्म हुआ या किसी और का नाम आ रहा है, इस नज़रिए से नहीं देखनी चाहिए। रियलिटी है, इंसान पे जुल्म हुआ है, एक कौम पे जुल्म हुआ है जो वहाँ अक, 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 अक्सरियत में नहीं था, वो माइनॉरिटी में था। उस उस नज़रिए से देखना चाहिए। और ये मेरे हिसाब से मेरे मुसलमान भाई काफ़ी मैच्योर है वहाँ कश्मीर के, वो इस चीज़ को इस नज़रिए से देखेंगे। बाकी मैं यही लास्ट में बोलूँगा कि हिंदुस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ किस मुंह से इस सच्चाई को अब एक्सेप्ट कर रहे हैं।
ये आज तक जो भी पार्टी थी, जो भी पॉलिटिकल पार्टी, चाहे लोकल चाहे हिंदुस्तान की पॉलिटिकल पार्टी, इनको सब पता था कि कश्मीरी पंडितों के साथ क्या हुआ। ये आज तक इसको छुपा के क्यों रखे थे? कश्मीरी पंडितों को जिनोसाइड का स्टेटस क्यों नहीं दिया? कश्मीरी पंडितों को इंटरनली डिस्प्लेस्ड स्टेटस क्यों नहीं दिया? कश्मीरी पंडितों को एक माइग्रेंट, जो जानवर माइग्रेशन करते हैं एक जगह से दूसरी जगह, वो स्टेटस क्यों दे दिया गया? क्या कश्मीरी पंडित इस देश का नागरिक नहीं है? कश्मीरी पंडितों के साथ पिछले बत्तीस साल से जितने भी दिन हैं, हर दिल जुल्म होता रहा है और अभी भी होता रहा है। मैं एक संदेश देना चाहता हूं हिंदुस्तान की जनता को, हमारे अभी बत्तीस साल के आंसू फूट रहे हैं इस पिक्चर को, इन आंसुओं का कुछ मतलब निकलना चाहिए। ये आंसू बहते हैं, ये बिकने नहीं चाहिए। ये मेरी रिक्वेस्ट है पूरे हिंदुस्तान से।
बट सर, कुछ सोर्सेज के हवाले से खबर आ रही है कि एक पॉलिटिकल पार्टी के काफ़ी दिग्गज नेता जो हैं वो कश्मीरी पंडित्स की कोई मीटिंग ले रहे हैं, प्राइवेट मीटिंग ले रहे हैं। क्या है वो मीटिंग और कौन लोग हैं ये?
नहीं, हमने सुना है एक मेंबर पार्लियामेंट कांग्रेस के विवेक तन्खा जी एक प्राइवेट बिल पेश कर रहे हैं पार्लियामेंट में। वो प्राइवेट बिल में हमने सुना है कि उन्होंने रिहेबिलिटेशन के लिए ये बिल टेबल कर रहे हैं और उस बिल में क्या मटेरियल है, कुछ लोगों के कहने से वो एक वन प्लेस सेटलमेंट का उसमें प्रावधान का रिक्वेस्ट कर रहे हैं। मैं विवेक तन्खा जी को एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं और कांग्रेस को एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं कि कांग्रेस पिछले बत्तीस साल से क्यों सोई थी? पिछले बत्तीस साल से दस साल वो गवर्नमेंट में भी रही, क्या उनको अब याद आ गया बत्तीस साल के बाद ये बिल फाइल करने को? और विवेक तन्खा जी, आप मुझे इस चीज़ का जवाब दीजिए, आप ये बिल टेबल कर रहे हैं, क्या आपने एक आम कश्मीरी पंडित, जगदी वाला, पुरखू वाला, मुट्ठी वाला, या वो कश्मीरी पंडित जिनकी वहाँ लैंड है, जिनके रूट्स जुड़े हैं, जिनके हर कोने के कश्मीर में ज़मीन पड़ी है, क्या उनसे आपने मशवरा किया? क्या आपने अमेरिका के लोगों से या दिल्ली में सेटल हुए लोगों से आपने दो बातें पूछ के उस बिल में डाल दी जो पूरे लिमिटेड एरिया में श्रीनगर सिटी में रहते हैं, और उनके कहने पे आपने वन प्लेस सेटलमेंट आपने इस बिल में अगर डाला है तो ये बहुत बड़ी गलती है। ये हिंदुस्तान के चेहरे पे एक बदनुमा दाग होगा अगर कश्मीर की धरती दो मज़हबों में बट जाए। हमारी देश की धरती मज़हबों की बुनियाद पे डिवाइड नहीं हो सकती। पूरा कश्मीर सभी लोगों का है, पूरा कश्मीर कश्मीरी पंडितों का है। हम एक जगह वहाँ कश्मीर में पाकिस्तान और एक जगह हिंदुस्तान नहीं बना सकते हैं। कश्मीर पूरा हिंदुस्तान का हिस्सा है और कश्मीर में हर जगह की पहुँच हर किसी मज़हब की होनी चाहिए। मैं हिंदुस्तान की गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि इस बिल को अगर वन प्लेस सेटलमेंट का प्रावधान है उसको सरे से खारिज करें इस बिल को। और अगर इसमें प्रावधान है कि नहीं तीन चार या पांच जगह कश्मीरी पंडितों को बसाया जाए तो इस बिल को वेलकम करना चाहिए। अगर वन प्लेस सेटलमेंट है वो कश्मीर के टुकड़े करने वाली बात है। कश्मीर के अगर दो टुकड़े हो गए इसका मतलब हिंदुस्तान के टुकड़े हो रहे हैं। तो इसका मतलब इन लोगों में और जो आज़ादी मांग रहे थे लोग कि हमें आज़ादी दें, उन लोगों में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है अगर कोई इंसान कश्मीर के दो टुकड़े करने की बात कर रहे हैं। कश्मीर, पूरे कश्मीर, पूरा कश्मीर उतना ही कश्मीरी पंडितों का है, पूरा कश्मीर उतना ही कश्मीरी मुसलमानों का भी है, पूरा कश्मीर उतना ही कश्मीरी सरदारों का भी है। इसलिए कश्मीर एक है, हिंदुस्तान एक है। किसी भी हिंदुस्तान की धरती के टुकड़े पे मज़हब के बेस पे डिवाइड नहीं किया जा सकता है, ये मेरा कहना है। विवेक तनखा जी, आप कृपा करके थोड़ी सी तकलीफ़ ले लेते, एक आम कश्मीरी पंडितों को मिल लेते, फिर उनकी राय ले लेते, उसके बाद आप बिल टेबल कर लेते। तो मेरा यही हिंदुस्तान की गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है कि कश्मीर की धरती को डिवाइड होने से मेहरबानी करके बचाए।
चलें, शुक्रिया हमारे साथ बातचीत करने के लिए।
Thank you.
ये थे हमारे साथ भारत काचरू जी। इसी तरह की मज़ीद अपडेट्स के लिए आप देखते रहें news sehar India. मैं अरफाज़ अहमद डैंग, कैमरामैन शाहनवाज के साथ।